तो आप लोग देख सकते हो हेयर पे कितना ज़्यादा वेवीनेस है। ये जो हेयर है ना ये सारे वेवी है। तो you guys can see मेरा हेयर कितना ज़्यादा स्ट्रेट हो गया। Hey guys, it's me Sayan and welcome back to my new video. भाई आज का वीडियो होने वाला है ब्लो ड्राई पे, मतलब कैसे अपने हेयर को ब्लो ड्राई करें एंड ब्लो ड्राई करके अपने हेयर को बहुत अच्छा स्टाइलिश एंड बहुत सेक्सी एक हेयर स्टाइल कर सकते हो। वो मैं इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा। लाइक आप लोगों का हेयर कितना भी कर्ली हो, वेवी हो, जैसा भी हो, फ्रीजी हो, तो उसको आप लोग स्मूथ एंड स्ट्रेट लाइक हाँ ऐसा कर सकते हो। कैसे, लाइक मेरा भी हेयर बहुत ज़्यादा वेवी है तो मैं भी ब्लो ड्राई करके अपने हेयर को ऐसे स्टाइल करता हूँ। तो कैसे कर सकते हो आप लोग प्रॉपर वे में, जिससे आप लोगों का हेयर डैमेज भी ना हो। क्योंकि क्या होता है hairdryer यूज़ करने पे बहुत लोगों का कहना है कि हेयर डैमेज होता है, लाइक सीरियसली होता है। तो आप लोगों को टेक्निक आना चाहिए कि कैसे आप लोग ब्लो ड्राई कर रहे हो। तो उस टेक्निक से करोगे तो हेयर बहुत सही रहेगा, बिल्कुल भी हेयर डैमेज नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो बकबक करे बिना let's start the video. तो सबसे पहले आप लोगों को हेयर को गीला कर लेना है थोड़ा सा वाटर से। लाइक नहाने के बाद आप थोड़ा सा टॉवल ड्राई करके आप लोग कर सकते हो, तो उससे भी चल जाएगा। एंड सबसे अच्छा होता है आप लोग शैम्पू यूज़ करो, then conditioner apply करो, then अपने हेयर को टॉवल ड्राई करके then blow dry करो, तो उससे आप लोगों का हेयर बहुत अच्छे से आ, मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा, सबसे मैक्सिमम रिजल्ट मिलेगा। तो मैंने अपने हेयर को वॉश कर लिया है एंड थोड़ा सा टॉवल ड्राई भी कर लिया, थोड़ा थोड़ा गीला है, तो इसको मैं ब्लो ड्राई करूंगा अभी। तो स्टेप आगे आगे आप लोग देखते रहना। तो गाइस आप लोगों को हेयर को जब आप ब्लो ड्राई करते हो तो आप लोगों को स्कैल्प की तरफ ऐसे नहीं करना है, मतलब ये हीट जो है वो एकदम स्कैल्प पे नहीं जाना चाहिए, वो ऐसे रहेगा, मतलब नीचे से ऊपर तक, मतलब ऊपर की साइड में जो एक सेकंड में करके दिखाता हूँ। तो ये जो मैंने किया लाइक नीचे से ऊपर तक ओनली हेयर हेयर के ऊपर से जाना चाहिए। ये जो गर्म हवा है वो ऊपर से जाना चाहिए, ना कि ऐसे लाइक ऐसे। तो ऐसे आप लोग तो ऐसे आप लोग डायरेक्ट हीट देंगे तो ये हेयर पे तो ये हेयर पे नहीं डायरेक्ट स्कैल्प पे जाएगा, तो इसमें बहुत ज़्यादा हीट रहता है। तो उससे क्या होगा, अपना स्कैल्प डैमेज होगा एंड हेयर फॉल उससे स्टार्ट हो जाएगा। तो हम लोगों को अपने स्कैल्प पे ब्लो ड्राई मतलब ये हॉट एयर बिल्कुल नहीं देना है। तो इसको ऑलवेज हेयर के ऊपर से, हेयर के डायरेक्शन से, मतलब आप कोई भी डायरेक्शन पे करो, लाइक इधर करो, इस साइड करो, जिस साइड भी कर रहे हो ऊपर ही देना है। तो इस बात पे आप लोगों को ध्यान रखना है। तो मैं कैसे कर रहा हूँ आप लोग आगे आगे देखो तो आप लोगों को प्रॉपर पता चल जाएगा। तो स्टार्टिंग में जब मैंने ब्लो ड्राई स्टार्ट किया तो मैंने फुल हीट पे रखा एंड एयर प्रेशर को भी फुल रखा।
बट जो है मैं इसको डायरेक्ट अपने हेयर पे ऐसे नहीं, मतलब कॉन्टिन्यूसली एक ही साइड पे नहीं दूंगा, क्योंकि मेरा हेयर अभी बहुत ज़्यादा गीला है। तो इसलिए मैं ऐसे ऐसे एयर को दे रहा हूँ, एयर को फ्लो कर रहा हूँ, जिससे ये एयर एक ही डायरेक्शन पे ना जाए, जिससे एक ही डायरेक्शन पे जाएगा तो वो जगह बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा। तो मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, तो इससे क्या होगा, हेयर जो है हर एक साइड पर जाएगा एंड पूरे हेयर को अच्छे से ये सुखा देगा। Then first हम लोगों को फोर्टी परसेंट तक इसको ड्राई करना है अपने हेयर को, तो थोड़ा सा और बाकी है तो मैं कर लेता हूँ ड्राई। तो अब तक मेरा हेयर जो है फोर्टी परसेंट ड्राई हो गया, थोड़ा थोड़ा गीला है। अब तक ऐसे ऐसे किया फिर भी हेयर जो है थोड़ा कर्ली है, अब तक चलेगा। बट अब मैं फाइनल अपने हेयर को ड्राई करने वाला हूँ, तब ऐसे नहीं चलेगा। तो इससे अपना हेयर जो है सेट नहीं रहेगा, स्ट्रेट नहीं होगा, उससे हेयर जो है कर्ली ही रह जाएगा। तो अपने हेयर को अच्छे से साइन एंड स्मूथ करने के लिए एंड हीट से प्रोटेक्ट करने के लिए सिक्सटी परसेंट हेयर को ड्राई करने के बाद हेयर पे हीट प्रोटेक्शन या फिर हेयर सीरम कुछ भी अप्लाई करना है आप लोगों को। तो मैं अभी हेयर सीरम अप्लाई करूँगा, then hair को फुल्ली जो है ड्राई करूँगा। Then आप लोग देखना कि ये जो कर्लीनेस है, आप लोग देखो ठीक से कि मेरे हेयर पे, एक सेकेंड, तो आप लोग देख सकते हो हेयर पे कितना ज़्यादा वेवीनेस है। ये जो हेयर है ना, ये सारे वेवी है। बट अब जब मैं फाइनल ब्लो ड्राई कर लूँगा तो ये सब हेयर देखना आप लोग एकदम स्ट्रेट हो जाएगा without using any hair product, only blow dry से। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये हेयर सीरम जो कि वेला का है, जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ एंड हर एक वीडियो में आप लोगों को दिखाता भी हूँ। तो इसका मैं थोड़ा सा कुछ ड्रॉप लूँगा अपने हाथों के पंप पे, then अपने हेयर पे इसको अप्लाई करना है। तो ओनली हेयर पे करना है, ऊपर ऊपर, ना कि एकदम रूट्स पे। तो हेयर पे मैं कर रहा हूँ अच्छे से अप्लाई इसको। Then हम लोगों को करना है हेयर को फाइनल ब्लो ड्राई। तो फाइनल जब मैं ब्लो ड्राई करूँगा तब मैं ये ब्रश यूज़ करूँगा। तो लाइक मैं अपने हेयर को इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन, मतलब ये ये डायरेक्शन में ब्लो ड्राई करूँगा। फर्स्टली मैं अपने फ्रंट हेयर को छोड़ दूंगा, बैक जो ऊपर हेयर है इसको ब्लो ड्राई करूँगा पीछे के साइड, then इसको करूँगा क्योंकि ये जो हेयर है इसको अच्छे से मैं होल्ड कर दूंगा, अच्छे से वॉल्यूम दे दूंगा, तो ये हेयर इसके ऊपर ऑटोमेटिकली वॉल्यूमाइज हो जाएगा। तो बैक इधर ऊपर इसको अच्छे से पहले ब्लो ड्राई करना है। तो मैंने सीरम अप्लाई कर दिया, then blow dry करते हैं, देखते हैं।
तो आप लोग देख सकते हो मैं इस ब्रश से हेयर को ऐसे पकड़ रहा हूँ, then इसको जो है ब्लो ड्राई से ऐसे खींच रहा हूँ। तो ये ग्रिप आप लोगों को आना चाहिए लाइक। तो जब मैं ऐसे कॉम कर रहा हूँ तो आप लोग देख सकते हो मैंने ड्रायर को ऊपर सेट किया, लाइक ये जो एयर है वो एयर को छूते हुए ऊपर मतलब साइड की तरफ चला जाएगा। लाइक ऐसे नहीं कर रहा हूँ मैं, जो एयर एकदम स्कैल्प पे जाए वैसे मैं नहीं पकड़ रहा हूँ, तो ऐसे ऊपर ऊपर लाइक this, ये जो एयर है ये ऊपर से बाहर चला जाएगा। ऐसे आप लोगों को ड्रायर पकड़ना है। तो बैक हो गया लगभग, तो अब करते हैं फ्रंट। तो फ्रंट आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा वेवी है, बट ब्लो ड्राई करने के बाद देखो कितना ज़्यादा स्ट्रेट हो जाएगा। तो let's start. तो you guys can see मेरा हेयर कितना ज़्यादा स्ट्रेट हो गया। अभी कितना ज़्यादा वेवी लग रहा था, बट अभी देखो एकदम स्ट्रेट एंड कितना ज़्यादा सॉफ्ट एंड सिल्की हो गया। बिल्कुल भी जो वेवीनेस था बिल्कुल नहीं है, एंड कितना ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ एंड जो हाईलाइट कलर था मेरा हेयर पे वो भी कितना अच्छा सा दिख रहा है। मतलब बहुत आ, सही स्टाइल होगा अब। लाइक मैंने ओनली सीरम यूज़ किया अपने हेयर पे, तो कोई भी वैक्स वगैरह मैंने अप्लाई नहीं किया, तो उससे हेयर पे कितना ज़्यादा वॉल्यूम आ रहा है अभी। लाइक आप लोगों के पास एक अच्छा सा ब्लो ड्रायर नहीं रहेगा तो आप लोग अपने हेयर को अच्छे से ड्राई नहीं कर सकते, मतलब ब्लो ड्राई नहीं कर सकते, मतलब अच्छे लुक नहीं दे सकते। क्योंकि क्या होता है जो सस्ता वाला hairdryer होता है उसमें उतना ज़्यादा लाइक जो हीट सेटिंग का ऑप्शन नहीं रहता है, तो इसलिए क्या होता है उसमें ज़्यादा हीट चला जाता है या फिर कम हीट जाता है, तो इससे मतलब हेयर डैमेज हो सकता है। एंड मैक्सिमम में जो कूल शॉट ऑप्शन है वो नहीं रहता है, तो इसीलिए आप लोग को एक अच्छा सा hairdryer पे थोड़ा इन्वेस्ट करना चाहिए। लाइक मेरे पास मिनिमम है ये आइकॉनिक का two five double zero plus. तो इस पे क्या है, हीट का तीनों बटन है, लाइक नॉर्मल एयर, थोड़ा मीडियम हीट एंड ज़्यादा हीट, एंड एयर फ्लो का भी टू ऑप्शन है, मीडियम एंड हाई। एंड उसके साथ साथ और एक बटन है जो है कूल शॉट, लाइक इंस्टेंट आप लोग हीट दे देते इससे कूल एयर को जो है कर सकते हो। तो ये सारे फीचर होना चाहिए आपके hairdryer पे, तो आप लोग बहुत अच्छे से हेयर को ब्लो ड्राई कर सकते हो, एक प्रोफेशनल hairstyle look दे सकते हो अपने हेयर को। तो I hope इस वीडियो पे मैंने आप लोगों को प्रॉपर ब्लो ड्राई टेक्निक सिखा पाया हूँ कि कैसे आप लोगों को ब्लो ड्राई करना है घर पे एंड हेयर को कर्ली वेवी से स्ट्रेट लुक देना है एंड बहुत ही सेक्सी सा hairstyle करना है। तो वीडियो से हेल्प मिलता है तो वीडियो को लाइक एंड ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। एंड मेरे से कुछ भी बात करना है, कोई टिप्स है तो मेरे Instagram का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ पे मेरे से बात कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you in the next video.